Dear students, welcome to revision and test session 2021. Dear student, students, आज हम डिस्कस करेंगे Chemistry Part 2 का टेस्ट नंबर वन। टेस्ट नंबर वन में दो चैप्टर इंक्लूड हैं, चैप्टर वन प्लस टू, और इसमें हमने दो तरह के पेपर डिस्कस करने हैं, Paper A भी और पेपर बी डिस्कस करना है। तो सबसे पहले Paper A का ऑब्जेक्टिव पार्ट डिस्कस करते हैं। एमसीक्यू नंबर वन है, the metal which have same hardness as that of iron. जितना मेटल का साइज छोटा होता है उसका मेटेलिक बॉन्ड उतना ही स्ट्रॉन्ग होता है, पैकिंग क्लोज होती है और उसकी हार्डनेस ज्यादा होती है। तो इन एलिमेंट में सबसे स्मॉल साइज बेरिलियम का है, तो इसकी हार्डनेस क्लोज टू आयरन होती है। Nelson cell is use to prepare, Nelson cell use करते हैं कास्टिक सोडा की प्रेपरेशन के लिए, जबकि डाउन्स सेल यूज करते हैं सोडियम की प्रेपरेशन के लिए। दोनों में raw material sodium chloride ही यूज होता है, डाउन सेल में मोल्टन जबकि नेल्सन सेल में aqueous solution. Formula of sodium beryllate is, ये सोडियम ब्रिलेट का जो फार्मूला है वो N A two B E O two है। Which of the following will not form oxide on heating? कौन है जो हीट करने से ऑक्साइड नहीं बनाएगा? अल्कली मेटल्स में से हीट करने से सिर्फ लिथियम ऑक्साइड बनाती है, बाकी जितने भी अल्कली मेटल के नाइट्रेट हैं वो हीट करने से नाइट्राइट बनाते हैं। तो इसका मतलब है इसका आंसर सोडियम नाइट्रेट बनेगा। सेकंड ग्रुप के नाइट्रेट हीट करने से ऑक्साइड बनाते हैं और लिथियम भी हीट करने से ऑक्साइड बनाता है, जबकि बाकी पहले ग्रुप के नाइट्रेट हीट करने से नाइट्राइट बनाते हैं। Which has maximum hydration energy? Hydration energy ज्यादा होती है अगर चार्ज ज्यादा हो। तो सिंपली हम यहीं से आंसर फाइंड कर सकते हैं कि किसकी ज्यादा होगी जिस पर चार्ज ज्यादा होगा। जो फर्स्ट थ्री है सब पर प्लस वन है, मैग्नीशियम प्लस टू है, तो इसकी हाइड्रेशन एनर्जी ज्यादा होगी। Which of the following has highest melting point? चौथे ग्रुप के मेल्टिंग पॉइंट सबसे ज्यादा होते हैं, यानी इनमें सिलिकॉन का मेल्टिंग पॉइंट क्योंकि ये चौथे ग्रुप से है सबसे ज्यादा होगा। एल्यूमिनियम तीसरे ग्रुप से है, फास्फोरस पांचवें ग्रुप से है, जबकि सल्फर छठे ग्रुप से है, तो सिलिकॉन सबसे ज्यादा होगा। The most metallic element among the following is, down the group metallic character ज्यादा होता है, तो यहाँ पर जो सबसे नीचे वाला एलिमेंट है वो बिस्मथ है, इसका मतलब है bismuth is the most metallic element. Nitrogen है, फास्फोरस है, उसके बाद आर्सेनिक है, एंटीमनी है, बिस्मथ है, तो बिस्मथ सबसे नीचे है।
Which has maximum ionization energy, सबसे ज्यादा आयोनाइजेशन एनर्जी उसकी होगी जो राइट साइड पे होगा। इसका मतलब है बेरिलियम की तो हो नहीं सकती और ना ही बोरोन की हो सकती है, राइट साइड पे ऑक्सीजन है। लेकिन यहाँ पर आपको ख्याल रखना है अबनॉर्मल ट्रेंड आयोनाइजेशन एनर्जी के, जो, अ, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है नाइट्रोजन की वो पी थ्री होती है वैलेंस वाली, जबकि ऑक्सीजन की पी फोर होती है। तो यहाँ पर ऑक्सीजन की कम है क्योंकि उसकी कॉन्फ़िगरेशन स्टेबल नहीं है, तो ये आंसर बन जाएगा नाइट्रोजन। बाजार तो ये लगता है कि नाइट्रोजन राइट साइड पे है, सॉरी ऑक्सीजन राइट साइड पे, ऑक्सीजन की ज्यादा होगी, लेकिन ऑक्सीजन की कॉन्फ़िगरेशन स्टेबल नहीं है, यही वजह है नाइट्रोजन की ज्यादा है। दो जगह पे अब नॉर्मल ट्रेंड है, दूसरे और तीसरे के दरमियान और पांचवें और छठे के दरमियान। सब्जेक्टिव पार्ट है, सब्जेक्टिव जो पार्ट है उसका सेक्शन वन है। Write down the formula of sylvite. Sylvite potassium chloride होता है और हेलाइड सोडियम क्लोराइड होता है। इसका फार्मूला और केमिकल नेम दोनों लिख देंगे आप। Why lithium carbonate decomposes on heating, एक तो बताएंगे कि लिथियम कार्बोनेट में lithium has small size and carbonate has bigger size, that is why packing is not close, क्योंकि इसमें एनाइन और केटाइन दोनों का जो साइज है वो साइज में बड़ा डिफरेंस है, तो इनकी पैकिंग कंपैटिबल नहीं है, तो इसकी लैटिस एनर्जी कम है। तो एक तो आप लिखेंगे कि लैटिस एनर्जी कम है और दूसरा लिखेंगे कि इसके कंपाउंड में कोवलेंट करैक्टर ज्यादा होता है, जिसकी वजह से यहाँ पर इसके डिकम्पोज होने के चांस ज्यादा होते हैं। और फिर डिकम्पोज होके जो प्रोडक्ट बनते हैं उसकी आप केमिकल इक्वेशन भी यहाँ पर लिख देंगे कि इसके डिकम्पोज होने से यहाँ पर हमारे पास बनता है lithium oxide plus carbon dioxide बन जाता है। तो ये इक्वेशन भी आप यहाँ पर लिखेंगे। Lanthanide contraction control the size of the elements of sixth and seven periods. यहाँ पर आप बताएंगे क्योंकि लेंथेनाइड कंट्रैक्शन जो है, लेंथेनाइड्स ये एफ ब्लॉक एलिमेंट्स और एफ का शील्डिंग इफेक्ट पुअर होता है, जिसकी वजह से इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा और साइज स्मॉल हो जाता है। तो पार्टिकुलर जो यहाँ पर बात लिखनी जरूरी है वो एफ का शील्डिंग इफेक्ट है जो कि पुअर होता है। Melting point of group seven A elements increases down the group. Seven A में नॉन मेटल्स हैं और नॉन मेटल्स में लंदन डिस्पर्सिव फोर्सेस होती हैं क्योंकि ये मॉलिक्यूलर फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। तो डाउन दी ग्रुप जाते हुए एक बात लिखेंगे, पोलराइजेबिलिटी बढ़ जाती है और लंदन डिस्पर्सिव फोर्सेस बढ़ जाती है, जिसकी वजह से मेल्टिंग पॉइंट बढ़ जाते हैं। और फिर आप हेलोजन इनकी फिजिकल स्टेट भी लिख देंगे कि यही वजह है फ्लोरीन क्लोरीन गैस है, ब्रोमीन लिक्विड है और आयोडीन सॉलिड है। Oxidation state vary in a period क्योंकि number of valence electron change होते रहते हैं। Number of valence electron change होने से ऑक्सीडेशन स्टेट वेरी करती है और ग्रुप में number of valence electron same रहते हैं, जिसकी वजह से ऑक्सीडेशन स्टेट में चेंज होने का चांस कम होता है।
नेक्स्ट है define ionization energy. Ionization energy की डेफिनेशन लिख देंगे, साथ एग्जांपल लिख देंगे, जो भी सोडियम की लिख दें या मैग्नीशियम की लिख दें, दोनों बुक में गिवन है। Although both sodium and potassium phosphorus are present in the same period, दोनों का ताल्लुक एक ही पीरियड से है लेकिन उनके ऑक्साइड की नेचर डिफरेंट है। तो यहाँ पर आप बताएंगे सोडियम चूंकि मेटल है, मेटल के ऑक्साइड बेसिक इसलिए होते हैं क्योंकि जब वाटर में डिसॉल्व होते हैं ये बेस बनाते हैं, और यहाँ पर आप इसका वाटर के साथ रिएक्शन करवा के NaOH बनाएंगे भी, यानी इक्वेशन भी लिखेंगे। इसी तरह P2O5 की भी इक्वेशन लिखेंगे, जब इसको वाटर में डिसॉल्व करते हैं कोल्ड वाटर में तो ये मेटाफॉस्फोरिक एसिड बना देता है HPO3। तो आप दो बातें यहाँ पर बताएंगे, एक तो बताएंगे कि मेटल के ऑक्साइड बेसिक और नॉन मेटल के एसिडिक होते हैं, और फिर बता देंगे सोडियम मेटल है तो ये बेसिक है, इक्वेशन लिख देंगे। फास्फोरस नॉन मेटल है, इसका ऑक्साइड एसिडिक है और इसकी भी वाटर के साथ इक्वेशन लिख देंगे। Why heat of hydration of alkali metals decreases down the group? Down the group hydration energy इसलिए कम होती है क्योंकि चार्ज डेंसिटी कम होती है। हाइड्रेशन एनर्जी एक्चुअली डिपेंड करती है चार्ज ओवर साइज रेशो पे। आप चार्ज ओवर साइज रेशो को चार्ज डेंसिटी भी कह सकते हैं। तो हाइड्रेशन एनर्जी डिपेंड करती है चार्ज डेंसिटी पे या चार्ज ओवर साइज की रेशो पे। डाउन दी ग्रुप साइज बड़ा होता जाता है जिसकी वजह से चार्ज टू साइज रेशो कम और हाइड्रेशन एनर्जी भी कम होती जाती है। या आप इसको चार्ज डेंसिटी भी कह सकते हैं, तो down the group charge density भी कम होती जाती है। What are alkaline earth metals? Alkaline earth metal group 2A के एलिमेंट्स हैं और एलिमेंट्स के नाम लिख देंगे, और फिर इनको क्यों कहते हैं अल्कलाइन अर्थ मेटल्स? क्योंकि इनका वाटर में सोल्यूशन अल्कलाइन होता है और किसी एक का, जैसे आप कैल्शियम ऑक्साइड है या कैल्शियम को सिंपली वाटर में डिसॉल्व करके दिखा देंगे कि ये वाटर के साथ रिएक्शन करके अल्कली बनाता है, इसलिए अल्कलाइन है। और फिर इनको अर्थ मेटल्स क्यों कहते हैं? Because they are distributed in earth crust. Why lithium differs from the other members of its group in the periodic table? यहाँ पर आप लिख देंगे कि लिथियम का साइज स्मॉल होता है, चार्ज डेंसिटी ज्यादा होती है, आयोनाइजेशन एनर्जी, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी और इसके साथ साथ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी ज्यादा होती है। यही वजह है ये अपने ग्रुप से डिफरेंट होता है। लॉन्ग क्वेश्चन सब्जेक्टिव जो है उसका section 2, write down 4 points to show the peculiar behaviour of beryllium. आप पॉइंट इसके, अ, हेडिंग बना के लिख देंगे कि सबसे पहले तो इसकी हार्डनेस के बारे में, इसका मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट की हेडिंग बना लेंगे। इसके अलावा इसका जो ऑक्साइड होता है वो एम्फोटेरिक होता है, एसिड और बेस दोनों से रिएक्शन कर जाता है, और फिर ये पुअर रिड्यूसिंग एजेंट होता है, अपने ऊपर प्रोटेक्टिव लेयर ऑफ ऑक्साइड बना लेता है। इस तरह आप हेडिंग्स बना के लिख देंगे।
Define electron affinity. Electron affinity जब आपने डिफाइन करनी है, डिफाइन करने के साथ साथ आपने यहाँ पर इसकी एग्जांपल भी जरूर देनी है, क्लोरीन या फ्लोरीन की जो भी आप लिख दें। और फिर इसके पीरियाडिक ट्रेंड्स हैं। पीरियाडिक ट्रेंड्स का मतलब है आपने इसके पीरियड्स और ग्रुप्स के ट्रेंड्स बताने हैं। तो सबसे पहले तो जब आपने डेफिनेशन कर लेनी है, डेफिनेशन करने के बाद आप एग्जाम्पल देंगे और एग्जाम्पल देने के बाद आप इसके फैक्टर बताएंगे कौन कौन से फैक्टर हैं। फैक्टर बता के फिर आप डिस्कस करेंगे कि पीरियड्स में ये वाले फैक्टर इस तरह से चेंज करते हैं और ग्रुप में ये वाले फैक्टर इस तरह से चेंज करते हैं। फिर आप जो है इसमें क्वेश्चन में से चार नंबर ले सकेंगे। नेक्स्ट है जो पेपर बी है, चैप्टर वन प्लस टू का। पेपर बी में सबसे पहले ऑब्जेक्टिव पोर्शन, एमसीक्यू नंबर वन है नेट्रॉन हैज फार्मूला। नेट्रॉन का जो केमिकल फार्मूला होता है वो होता है hydrated sodium carbonate. Which gas is evolved at anode? Anode पर मेटल्स भी नहीं जा सकती, एनोड पर हाइड्रोजन गैस भी नहीं जा सकती। एनोड पर या तो हेलोजन जाते हैं या ऑक्सीजन जाता है। हेलोजन जाते हैं जब सोल्यूशन कंसंट्रेटेड होता है तो ब्राइन कंसंट्रेटेड सोल्यूशन होता है, इसका मतलब है क्लोरीन जाएगी। अगर डिल्यूट सोल्यूशन होता तो फिर ऑक्सीजन गैस रिलीज होती। Downs cell is used to prepare sodium metal. जो नेल्सन सेल है, डायाफ्राम सेल है, उससे कास्टिक सोडा बनता है, डाउन्स सेल से सोडियम मेटल बनती है। Element that resembles caesium, element caesium resemble, caesium का ताल्लुक ग्रुप वन ए से है, तो सीजियम जो है किससे रिजेंबल करेगा? जो ग्रुप वन ए के मेंबर्स हैं, इसमें कोई भी ग्रुप वन ए का मेंबर नहीं है, तो इसका मतलब है इसकी रिजेंबलेंस इनमें से किसी से नहीं है। रिजेंबल सीजियम ग्रुप वन ए से है तो वन ए वाला ही यहाँ पर रिजेंबल करेगा इसके साथ। नेक्स्ट है, ये एक रिएक्शन दिया हुआ है, टिन ऑक्साइड प्लस कार्बन है और tin carbon dioxide. In this reaction carbon acts as, carbon का बताना है तो कार्बन इस रिएक्शन में रिड्यूसिंग एजेंट है। क्यों? क्योंकि देखें ये टिन की रिडक्शन कर रहा है, टिन यहाँ प्लस फोर में होता है, प्लस फोर से यहाँ पर आ जाता है जीरो में, तो इसका मतलब है टिन की हो गई है रिडक्शन, जबकि कार्बन जीरो से प्लस फोर में आ गया, इसकी अपनी हो गई है ऑक्सीडेशन। तो कार्बन एक रिड्यूसिंग एजेंट है, दूसरों को रिड्यूस करके खुद ऑक्सीडाइज हुआ है। Which has maximum heat of hydration. Heat of hydration उसकी ज्यादा होती है जिसका चार्ज ज्यादा हो और साइज स्मॉल हो। इसका मतलब ये आंसर नहीं हो सकता क्योंकि इन तीनों पर चार्ज ज्यादा है। अब तीनों पर चार्ज सेम है, प्लस टू है, तो फिर देखें साइज किसका स्मॉल है, जिसका साइज स्मॉल होगा उसकी हाइड्रेशन एनर्जी ज्यादा होगी। Mark the correct statement. Metallic character increases down the group, बिल्कुल ठीक है, डाउन द ग्रुप साइज बड़ा होने से मेटालिक करेक्टर बढ़ जाएगा। Maximum electron affinity values for nitrogen are, nitrogen के वैलेंस शेल में पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसका मतलब है इसको तीन इलेक्ट्रॉन और चाहिए होते हैं, तो इसकी मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन अफिनिटी की वैल्यू तीन हो सकती है, क्योंकि ऑक्टेट कंप्लीट करना होता है, टोटल अपने वैलेंस शेल में आठ इलेक्ट्रॉन पूरे करने होते हैं।
नेक्स्ट है सब्जेक्टिव सेक्शन का part one, write down the formula of natron and halite. Natron और हेलाइट का फार्मूला लिखना है। नेट्रॉन का फार्मूला होता है Na two C O three dot water molecule, ये आ जाएगा Na two C O three water molecule आ जाएगा एक साथ, यानी ये हाइड्रेटेड सोडियम कार्बोनेट होता है। और साथ हेलाइट आ जाएगा, हेलाइट जो है हेलाइट एच टू ओ और हेलाइट होता है एन ए सी एल, ये इसका आंसर बनेगा। यानी आप केमिकल नेम भी लिख देंगे और फार्मूले भी लिख देंगे। Why beryllium is harder than lithium, क्योंकि ब्रिलियम का साइज स्मॉल है, इसके वैलेंस वैलेंस शेल में दो इलेक्ट्रॉन हैं और इसका मतलब है इसका जो ब्रिलियम है इसका साइज स्मॉल होने की वजह से इसमें पैकिंग क्लोज है और इसका मेटेलिक बॉन्ड ज्यादा स्ट्रॉन्ग होगा। मेटेलिक बॉन्ड ज्यादा स्ट्रॉन्ग क्यों बनेगा? क्योंकि इसके वैलेंस शेल में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन यानी वैलेंस शेल में फ्री इलेक्ट्रॉन ज्यादा है। What is the effect of heat on hydroxides of group one A? यहाँ पर आपने इक्वेशन लिखनी है। इसमें सिर्फ लिथियम जो है वो, वो डिकम्पोज करता है। लिथियम हाइड्रोक्साइड को जब हीट करते हैं तो ये बनाता है लिथियम ऑक्साइड, लिथियम ऑक्साइड के साथ साथ ये बना देता है वाटर। बाकी जो है वो डिकम्पोज नहीं करते हैं। ये डिकम्पोज क्यों करता है? क्योंकि इसमें कोवेलेंट करेक्टर ज्यादा होता है और लिथियम की चार्ज डेंसिटी ज्यादा होती है। What is the effect of heat on magnesium nitrate and lithium nitrate? दोनों ही ऑक्साइड बनाते हैं। लिथियम नाइट्रेट भी ऑक्साइड बनाता है। आप बैलेंस केमिकल इक्वेशन लिखेंगे दोनों में, मैग्नीशियम नाइट्रेट पर हीट के इफेक्ट भी और लिथियम नाइट्रेट पर। Similarities of hydrogen with group seven A elements, at least आप फोर सिमिलरिटीज लिख देंगे कि दोनों को वैलेंस शेल कंप्लीट करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, नेगेटिव आयन भी बना देते हैं, मॉलिक्यूलर फॉर्म में भी पाए जाते हैं, नॉन मेटल्स भी हैं। तो इस तरह आप इनके पॉइंट बना के लिख देंगे चार। नेक्स्ट है hydration energies of the group two A elements of higher. दूसरे ग्रुप की हाइड्रेशन एनर्जी क्यों ज्यादा होती है? क्योंकि उनकी चार्ज डेंसिटी ज्यादा होती है। चार्ज डेंसिटी क्या है? उनका चार्ज भी ज्यादा है और साइज स्मॉल है, यही वजह है उनकी हाइड्रेशन एनर्जी ज्यादा है। और melting point change across second period, यहाँ पर आप ग्राफ भी बना देंगे, आप बताएंगे सेकंड पीरियड में चौथे ग्रुप तक बढ़ते हैं, उसके बाद कम हो जाते हैं। चौथे ग्रुप तक क्यों बढ़ते हैं? क्योंकि number of unpaired electron binding electron बढ़ जाते हैं। कार्बन के सबसे ज्यादा मेल्टिंग पॉइंट होगा क्योंकि कार्बन चार बॉन्ड बनाता है डायमंड में और जायंट स्ट्रक्चर होती है। उसके बाद कम होना शुरू हो जाते हैं क्योंकि nitrogen, oxygen, fluorine, neon small molecular form में एग्जिस्ट करते हैं जिनमें वीक इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस हैं। Why first electron affinity is usually Exothermic negative. Actually जब फर्स्ट इलेक्ट्रॉन ऐड करते हैं तो फर्स्ट इलेक्ट्रॉन ऐड करने से उसका वैलेंस शेल कंप्लीशन की तरफ जा रहा होता है, तो एनर्जी रिलीज होती है क्योंकि वो स्टेबिलिटी उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन स्टेबल हो रही होती है। Why oxides of metals are basic, आप यहाँ पर एग्जांपल दे के दिखा देंगे कि जैसे देखें सोडियम का ऑक्साइड है, वाटर में डिसॉल्व कर दिया, बेस बन गया। इसी तरह नॉन मेटल के एसिडिक हैं, क्यों एसिडिक हैं, यहाँ पर भी आप एग्जांपल दे दें, SO3 की एग्जांपल दे दें कि देखें नॉन मेटल का ऑक्साइड है, जब वाटर में डिसॉल्व करेंगे तो ये एसिड बना देगा। इसके या आप यहाँ फास्फोरस की एग्जांपल दे दें, कोई भी नॉन मेटल की एग्जांपल दे सकते हैं, लेकिन आपने इक्वेशन लिखनी है एक मेटल के लिए और दूसरी नॉन मेटल के लिए। Why graphite is conductor while diamond is non conductor, आप बताएंगे ग्रेफाइट में हर कार्बन तीन बांड बना रहा होता है, डायमंड में हर कार्बन चार बांड बना रहा होता है। ग्रेफाइट में हाइब्रिडाइजेशन कार्बन की sp2, डायमंड में sp3 है। ग्रेफाइट का जो चौथा इलेक्ट्रॉन है हर कार्बन का वो फ्री है और वो parallel to the layer freely move कर सकता है, जबकि perpendicular to the layer freely move नहीं कर सकता। सब्जेक्टिव है section two, write down the four points in which lithium differs from its family. अब लिथियम के काफी ज्यादा पॉइंट्स दिए हुए हैं, तो जब आपने फोर पॉइंट्स लिखने हैं तो आपने वो पॉइंट्स लिखने हैं जो अच्छे वाले हैं, जिनमें डाटा ज्यादा है, जिनमें केमिकल इक्वेशंस हैं, तभी आपको चार नंबर मिलेंगे। जैसे आप लिथियम जो है उसका हाइड्रोक्साइड की स्टेबिलिटी डिस्कस कर लें, इसके साथ साथ बताएं कि लिथियम जो है इसका कार्बोनेट और नाइट्रेट वगैरह डिकम्पोज कर जाते हैं। आप लिथियम के कंपाउंड्स की सॉल्युबिलिटी डिस्कस कर सकते हैं, लिथियम हाइड्राइड जिनमें केमिकल इक्वेशन इन्वॉल्व होती है पार्टिकुलरली वो लिखने की कोशिश करें और हेडिंग्स बना के लिखें चारों पॉइंट्स। हेडिंग बना के, लॉन्ग क्वेश्चन है तो आपने हेडिंग्स बनानी है और हर हेडिंग में आपने कोशिश करनी है वो वाला पार्ट लेना है जिसमें केमिकल इक्वेशन भी आए। Discuss periodic trends of ionization energy. Ionization energy के पीरियोडिक ट्रेंड अगर डिस्कस करने हैं तो सबसे पहले आप फैक्टर डिस्कस करेंगे, कौन-कौन से फैक्टर्स हैं। फैक्टर्स के बाद आप बताएंगे कि पीरियड और ग्रुप्स में ये फैक्टर कैसे वेरी करते हैं और आयोनाइजेशन एनर्जी कैसे वेरी करती है। जब आप पीरियड्स में आयोनाइजेशन एनर्जी बताएंगे कैसे वेरी करती है तो याद रखिएगा वहां पर ग्राफ बना के आपने दिखाना है कि जहां पर अब नॉर्मल ट्रेंड्स हैं कि ये बढ़ती चली जाती है, लेकिन बोरोन और बेरिलियम और बोरोन में बोरोन की कम हो जाती है, फिर बढ़ती चली जाती है और फिर जाकर फास्फोरस और ऑक्सीजन में, सॉरी फास्फो इस पीरियड में नाइट्रोजन और ऑक्सीजन है, दूसरे में नाइट्रोजन और ऑक्सीजन में यहाँ पर जाकर फिर अबनॉर्मेलिटी है। तो आप अबनॉर्मल ट्रेंड पर भी स्पेशल अपना फोकस रखेंगे, ग्राफ बनाएंगे, फिर जाके आपको चार नंबर मिलेंगे। ये था डियर स्टूडेंट्स हमारा, हमारा Chemistry का पहला पेपर और उसकी discussion. Thank you very much.